नमस्कार दोस्तों, मॉर्निंग पॉडकास्ट में मैं सुदीप शाह आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज के पॉडकास्ट में हम निफ्टी और बैंक निफ्टी के महत्वपूर्ण लेवल्स की चर्चा करेंगे और साथ ही साथ कौन से सेक्टर्स और स्टॉक्स पर हमारा फोकस होना चाहिए हम इस पर भी बात करेंगे। तो दोस्तों, काफ़ी दिनों के रेंज बाउंड ट्रेडिंग सेशंस के बाद हमने देखा है कि पिछले सेशन में थोड़ा ऊपर के लेवल से दबाव आया है निफ्टी और बैंक निफ्टी पर और निफ्टी 0.7 परसेंट नेगेटिव क्लोज हुआ और बैंक निफ्टी 1.17 परसेंट नेगेटिव क्लोज हुआ था। और पिछले चार पाँच सेशन से हमने ये डिस्कस भी किया है कि बैंक निफ्टी चवालीस पाँच सौ, चवालीस छः सौ के लेवल को क्रॉस नहीं कर पा रहा है, जहाँ पे बैंक निफ्टी का बीस दिन का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है। और फाइनली कल के सेशन में हमने देखा कि बैंक निफ्टी में प्रेशर आया है और बैंक निफ्टी फोर्टी फोर थाउजेंड के नीचे फिसल गया है। और निफ्टी के बारे में बात करें तो निफ्टी भी ये प्रेशर की वजह से अपने 20 दिन का जो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है 19,700 के आसपास उसके नीचे फिसल गया है। तो दोनों दोनों इंडेक्स शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव से नेगेटिव मोमेंटम दर्शा रहे हैं। और मोमेंटम की बात करें तो ये मोमेंटम क्यों नेगेटिव हो रहा है? क्योंकि ग्लोबल मार्केट्स में हम देख रहे हैं कि क्रूड ऑयल प्राइसेस 92 डॉलर्स प्रति बैरल के ऊपर सस्टेन कर रहे हैं, डॉलर इंडेक्स भी 106 के लेवल के ऊपर सस्टेन कर रहा है और साथ ही साथ US ten year treasury bond yields भी अब 4.9 परसेंट हो गया है, जो कि एक बड़ा नेगेटिव है। तो ये रिजल्ट रिएक्शंस, डोमेस्टिक फैक्टर्स के अलावा मुझे लग रहा है ये दोस्तों मैक्रो इकोनॉमिक फैक्टर्स जो है ना ग्लोबली, ये बहुत ज़्यादा हमें ध्यान से देखने चाहिए और इसका मार्केट पे बहुत बड़ा असर पड़ सकता है आने वाले कुछ सेशंस में। और मार्केट ब्रेथ की बात करें तो जो हिसाब से हमने देखा है कि निफ्टी फिफ्टी में परसों के सेशन में सेवेंटी स्टॉक्स अपने 20 दिन के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर थे, वहीं पे वो घटकर कल सिक्सटी टू परसेंट हो गए, तो वहाँ पे थोड़ा एक डिटोरिएशन हमने देखा था। और सिमिलरली अगर हम देखें कि निफ्टी 500 का क्या हाल है, तो निफ्टी 500 में 20 दिन के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर 64 परसेंट स्टॉक्स परसों के सेशन में थे और वहीं पे वो घट के कल 56 परसेंट रह गए। तो ये मार्केट ब्रेथ थोड़ा ख़राब हो रहा है, ब्रॉड ब्रॉडर मार्केट में थोड़ा सेलिंग प्रेशर हमें दिख रहा है और इसकी इसी की वजह से ये जो नंबर्स है वो थोड़े घट रहे हैं। और दोस्तों आज यदि हम रिजल्ट सीजन की बात करें तो H U L, I T C, Nestle ये तीनों तीन F M C G companies के आज नंबर्स आने वाले हैं और एच यू एल और I T C index heavy weights होने की वजह से निफ्टी पे भी इसका असर पड़ सकता है। दोस्तों निफ्टी लेवल्स की यदि बात करें तो कल के फॉल के बाद और जो आज गैप डाउन ओपनिंग हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो उसके बाद मुझे लग रहा है कि रेजिस्टेंस अब रह सकता है 19,690 से लेकर 19,720 के बीच का। और जब तक ये लेवल्स क्रॉस नहीं होते तब तक निफ्टी अपना जो सबसे महत्वपूर्ण सपोर्ट जोन है 19,550 का, ये उसको रिटेस्ट कर सकता है। पर यदि 19,550 भी टूट जाता है तो इसके नीचे जो लोअर जोन्स रिटेस्ट हो सकते हैं वो है 19,480 से लेकर 19,460 का। पोजिशनली हमने बहुत दिनों से ये बताया था कि 19,830 से लेकर 19,850 का जोन बहुत इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन है और इसके क्रॉस होने के बाद ही हम पोजिशनली एक बड़ी अपसाइड के बारे में बात कर सकते हैं। तो मुझे लग रहा है कि ये अभी भी ये रेजिस्टेंस बना रहेगा अगर पोजिशनली, और जब तक इंडेक्स इसके नीचे है तब तक थोड़ा हर राइजेस पे सेलिंग प्रेशर हम देख पाएंगे मार्केट्स में।
दोस्तों ओपन इंटरेस्ट डेटा यदि हम देखें ऑप्शन चेन में तो मुझे लग रहा है कि जो हिसाब से एग्रेसिव पुट राइटिंग हो रहा है उन्नीस छः सौ के स्ट्राइक प्राइसेस पर और सामने कॉल राइटिंग हो रहा है उन्नीस सात सौ, उन्नीस सात सौ पचास और उन्नीस आठ सौ के स्ट्राइक प्राइसेस पर। और इसी के साथ यदि एक और इंपॉर्टेंट डेटा पॉइंट है कि कल के सेशन में हमने देखा था कि मार्केट में जहाँ पे दबाव था वहाँ पे उन्नीस सात सौ, सात सौ पचास और उन्नीस आठ सौ के पुट्स में अनवाइंडिंग हो रहा था कि जो ऑलरेडी पहले से पुट राइटिंग हो रखा था वहाँ पे हमने देखा था लोग अपनी पोजीशंस काट रहे थे। तो इससे हमें लग रहा है कि बुल्स अपना कॉन्फिडेंस थोड़ा गंवा रहे हैं और उन्हें ये फियर है कि शायद से रेंज ब्रेकडाउन हो जाएगा, इसलिए वो अपने पुट्स जो बेचे हुए हैं वो कवर कर रहे हैं। तो ये एक पॉइंट है जो हमें ध्यान में रखना चाहिए। तो दोस्तों ये डेटा देख के हमें लग रहा है कि आज के दिन में निफ्टी का ट्रेडिंग रेंज होना चाहिए 19,525 से लेके 19,700, 725 के बीच का। बैंक निफ्टी की बात करते हैं तो बैंक निफ्टी में जैसे हमने कहा कि बहुत दिनों से हमने ये 44,500, 44,600 के लेवल की बारे में बात किया है जो 20 दिन का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है और जो क्रॉस नहीं हो पा रहा था। तो इसी के बाद हमने देखा कि बैंक निफ्टी ने एक फॉल भी दिखाया है 43,850, 43,900 तक कल के सेशन में। पर अब आने वाले सेशंस में दोस्तों मुझे लग रहा है कि 43,600, 43,800 ये एक महत्वपूर्ण सपोर्ट जोन बन के रह सकता है, क्योंकि यही वो जोन है जहाँ पे पिछले दो तीन महीनों से बैंक, बैंक निफ्टी बार बार रिबाउंड कर रहा था। पर यदि अगर ये 43,600 टूट जाता है तो यहाँ पे सेलिंग प्रेशर और बढ़ सकता है बैंक निफ्टी में और ये 43,200 के लेवल तक भी बैंक निफ्टी फिसल सकता है, जहाँ पे बैंक निफ्टी का 200 डीएमए जोन है। दोस्तों रेजिस्टेंस अब 44,150, 44,200 के आसपास आज के दिन में हम बैंक निफ्टी में देख पाएंगे और इसी के ऊपर एक शॉर्ट कवरिंग मूव 44,400, 44,450 तक देख पाएंगे। तो दोस्तों जैसे निफ्टी में 19,830, 850 का लेवल एक महत्वपूर्ण रेजिस्टेंस अब पोजिशनली बन रहा है, वैसे बैंक निफ्टी के लिए 44,500 का लेवल जो है वो अब पोजिशनल रेजिस्टेंस बन जाएगा। चलिए बात करते हैं स्टॉक्स और सेक्टर्स जो कि आज के सेशन में थोड़े बहुत पॉजिटिव लग रहे हैं इतने नेगेटिव एनवायरनमेंट के बीच में भी। तो कल के सेशन में हमने देखा था कि एक एज अ डिफेंसिव सेक्टर उभर के आया है वो है निफ्टी फार्मा, और निफ्टी फार्मा ने डेली चार्ट्स पे यदि देखें तो ऊपर के लेवल पे एक फ्रेश ब्रेकआउट दिया है, तो ये सेक्टर हमारे ध्यान में होना चाहिए। निफ्टी ऑटो में अच्छी चाल थी कल, मीडिया सेक्टर, रियल्टी सेक्टर, ये दो, दो तीन सेक्टर्स में काफ़ी पॉजिटिव मोमेंटम कल के सेशन में देखा था। और रियल्टी सेक्टर की यदि बात करें तो ये मल्टी ईयर ब्रेकआउट है, तो यहाँ पे हल्का डिप भी हो सकता है, बट ये, ये सेक्टर के जो स्टॉक्स है वो ध्यान में रहने चाहिए हमारे। पॉजिटिव चार्ट सेटअप कल हमने देखा था Tata Motors, Maruti, doctor Reddy, Cipla large caps में से, और मिड कैप्स में से डिक्सन है, सन टीवी है, यहाँ पे तो थोड़ा अच्छा ट्रैक्शन देखा गया था। Oil and gas sector, PSU banks, IT sector, यहाँ पे थोड़ा चार्ट्स पे वीकनेस नज़र आ रहा है, तो मुझे लग रहा है थोड़ा हमें अगले कुछ दिन तक ये सेक्टर से थोड़ा दूर रहना चाहिए aggressive long positioning short term perspective से लेने के लिए।
चलिए दोस्तों एफआईआई डेटा की ओर नज़र करते हैं। तो एफआईआई ने कल के सेशन में 1800 करोड़ की सेलिंग की है कैश सेगमेंट में, जहां पे डीआईआई ने 1400 करोड़ की बाइंग की थी। एफआईआई का जो लॉन्ग शॉर्ट रेशियो है इंडेक्स फ्यूचर पे, ये अभी भी 28-29 परसेंट के करीब है और कल के सेशन में हमने देखा है एफआईआई ने तकरीबन 8000 शॉर्ट पोजीशंस इंडेक्स फ्यूचर्स में नहीं बनाई है। स्टॉक फ्यूचर्स के तरफ देखें तो एफआईआई ने कल के सेशन में 17,400 कॉन्ट्रैक्ट्स बेचे हैं और उन्होंने साथ ही साथ कुछ डेढ़ lakh contracts existing call options के जो उनकी लॉन्ग पोजीशंस थी वो भी बुक की है और उन्होंने कुछ एक लाख चालीस हज़ार कॉन्ट्रैक्ट्स इंडेक्स पुट्स के भी बेचे हैं। तो चलिए दोस्तों समराइज़ करते हैं कि जो हिसाब से फ्रंटलाइन इंडेक्स में हमने देखा है कि ये सेलिंग प्रेशर कल के सेशन में देखा गया था, क्योंकि ब्रेंट क्रूड ऑयल प्राइसेस वापस से 92 डॉलर्स हो गए, यूएस 10 ईयर बॉन्ड यील्ड्स बढ़ रही है और डॉलर इंडेक्स भी 106.30 के ऊपर सस्टेन कर रहा है। तो इसी की वजह से मुझे लग रहा है अब आने वाले दिनों में महत्वपूर्ण रेजिस्टेंस निफ्टी के लिए होगा, आज के दिन के लिए होगा 19,720 का, पर ओवरऑल 19,850 का पोजिशनली एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। और सपोर्ट आज के दिन के लिए है 19,550 का पहला सपोर्ट और दूसरा सपोर्ट 19,460 से लेके 480 के बीच में। बैंक निफ्टी के लिए आज के दिन का रेजिस्टेंस होगा 44,150, 44,200 जोन और पोजिशनल रेजिस्टेंस होगा 44,500 का। और आज पहला सपोर्ट जो बैंक निफ्टी के लिए महत्वपूर्ण है वो है 43,600। दोस्तों ये जैसे हमने कहा कि ये पिछले 2-3 महीने से ये लेवल टूटा नहीं है, तो ये लेवल यदि टूट जाता है 43,600 का ये जो सपोर्ट जोन है, तो इसके नीचे बैंक निफ्टी अपना 200 DMA 43,200 के आसपास भी रिटेस्ट कर सकता है। तो चलिए दोस्तों आज के पॉडकास्ट में बस इतना ही। आप सभी का शुक्रिया ये पॉडकास्ट को नियमित सुनने के लिए और हमें इतना प्यार देने के लिए। उम्मीद है आप सभी को इससे अपने ट्रेडिंग डिसीजंस लेने में बहुत फ़ायदा होता होगा। Thank you all.
Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.